हेलो फ्रेंड्स, आप mukesh goyal। I hope कि आप बहुत अच्छे हैं और हम बात करेंगे आज टीचिंग एप्टीट्यूड यानी कि शिक्षण अभिवृत्ति के बारे में, और काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं। इन कंसेप्ट को जो आपको पता है उसमें से जोड़ लें। ये कंसेप्ट की मैंने और सीखे हैं, अगर आपको पहले से पता था तो वेल एंड गुड, और नहीं पता था तो अपना जो ज्ञान था उसमें थोड़ा और एडिशन कर लें। तो शिक्षण अभिवृत्ति के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के बारे में हम बात करेंगे। तो चित्त को रिलैक्स करके, मन को शांत करके इन कंसेप्ट को याद रखना है और सुनना है और समझना है, ठीक है ना फ्रेंड्स? बिल्कुल, ऑल द वेरी बेस्ट। इससे पहले कि हम इन कंसेप्ट्स के बारे में बात करें, मैं आपको एक इंफॉर्मेशन दे देता हूं फ्रेंड्स कि अपनी वेबसाइट है that is W W dot S W M G dot in या फिर मोबाइल ऐप SWMG है ना। यहाँ पे जाके आप अपना डिस्काउंट चल रहा है पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश माध्यम में पढ़ते हैं, ठीक है, और पेपर टू यहाँ पे इन्वायरमेंटल साइंस है और पेपर टू एजुकेशन है। अगर आप विलिंग हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं और ये डिस्काउंट का ऑफर है ट्वेंटी नाइन तक है, है ना, ट्वेंटी नाइन अक्टूबर तक है। अगर आप विलिंग हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो ऑल द वेरी बेस्ट, है ना। अब हम बात करते हैं इस थ्योरी के बारे में और फिर इसमें से कुछ ऐसे शब्दों को ढूंढने की कोशिश करेंगे जो आपको बहुत काम आने वाले हैं, ठीक है। That is Bruner theory of Bruner theory of cognitive development, यानी कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास पर ये जेरोम ब्रूनर है ना, उनके शोध के बारे में बात करते हैं। तो कॉग्निटिव डेवलपमेंट यानी कि संज्ञानात्मक विकास के बारे में। और अगर यहाँ पे हम देखेंगे तो जो जीन पियाजे जी के बारे में हम बात करते हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट, वहाँ से थोड़ा ये डिफरेंट है बात। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं Bruner theory of cognitive development. तो कुछ बातें हैं वो बहुत याद रखनी है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे इन्होंने क्या किया, कॉग्निटिव डेवलपमेंट में तीन मोड किए रिप्रेजेंटेशन के। सो इन्होंने प्रतिनिधित्व के तीन तरीके प्रस्तावित किए हैं बेसिकली बच्चों के जो सीख रहे हैं उसमें। एक इन्होंने बोला है इनएक्टिव रिप्रेजेंटेशन। क्या बोला है? इनएक्टिव रिप्रेजेंटेशन यानी कि सक्रिय प्रतिनिधित्व, यानी ये बेस्ड ऑन द एक्शन. इसके बारे में हम पढ़ेंगे क्या मतलब है बेस्ड ऑन द एक्शन या इनएक्टिव रिप्रेजेंटेशन, सक्रिय प्रतिनिधित्व का। एक है iconic representation that is based on image, यानी कि दृश्य प्रतिमा अवस्था, यानी कि ये इमेज या कि छवियों पे आधारित है। और एक है सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन यानी कि बेस्ड ऑन लैंग्वेज, यानी कि प्रतीकात्मक प्रतिनिधित्व जो भाषा पे आधारित है। तो इस तरह इन्होंने एक तरह से कॉग्निटिव डेवलपमेंट के बारे में बात की है ब्रूनर जी ने। तो वो क्या-क्या है, इनमें क्या-क्या चीज़ें हैं वो हमें ध्यान रखना है, ठीक है। चलो सबसे पहले हम बात करें इनएक्टिव रिप्रेजेंटेशन के बारे में, यानी कि सक्रिय, सक्रियता अवस्था के बारे में अगर बात करें, ठीक है ना। तो इसमें क्या है, इसमें एक्शन से संबंधित है, बच्चा काम करता है, ठीक है। जैसे कैसे, in this stage children express their feeling through wordless action, यानी कि इस अवस्था में बच्चा अपनी अनुभूतियों को शब्दहीन क्रियाओं द्वारा अभिव्यक्त करता है। शब्दहीन क्रियाओं के द्वारा, यानी कि वो कुछ बोलता नहीं है लेकिन एक्शन करता है। जैसे हम कोई बच्चे को कुछ देते हैं तो वो उसको ऐसे करके या फिर कोई चीज़ को मुंह में लेगा, वो एक्शन करेगा basically, that is inactive stage. जैसे हम बात करते हैं ना जीन पियाजे जी की थ्योरी में कॉग्निटिव डेवलपमेंट में बात करते हैं, सेंसरी मोटर की बात करते हैं, तो इसी तरह यहाँ पे इनएक्टिव स्टेज है जिसमें बच्चा एक तरह से अपनी फीलिंग को शब्दों के द्वारा नहीं एक्शन के द्वारा जाहिर करता है। Like expressing the feeling of hunger by crying और शाउटिंग। ये बेसिकली क्या होता है, जब उसको भूख लगती है तो वो बोलता नहीं है, या वो रोएगा या चिल्लाकर ऐसे कुछ व्यक्त करेगा, तो this is the inactive stage जो एक्शन कर रहा है। Through these activities children establish their relation to the environment. इन क्रियाओं द्वारा बच्चे पर्यावरण से अपना संबंध स्थापित करते हैं, बेसिकली अपना रिलेशन वो इस एक्शन से रिलेट करते हैं। जैसे आपको ये पिक्चर दिख रहा होगा, इस इमेज में आप देखिए, inactive learning through movement of action. जैसे ये बुक के साथ खेल रहा है बच्चा, है ना, ये एक्शन कर रहा है, अपना बुक के साथ खेल रहा है, इनएक्टिव है, learning through movement of action, action play with a book, ठीक है। तो ये सबसे शुरुआती रहा है इसमें। उसके बाद अगर हम बात करें दैट इज आइकॉनिक स्टेज, जिसको बोलते हैं दृश्य प्रतिमा अवस्था। यहाँ पे इमेज की बात हो रही है, है ना। जैसे इसमें आपको दिख रहा होगा आइकॉनिक में इधर डायग्राम, लर्निंग थ्रू इमेजेस और आइकॉन, यानी कि वो पिक्चर्स को देखते हैं, पिक्चर से सीखते हैं, इमेज से सीखने की कोशिश करते हैं नेक्स्ट स्टेज में बच्चा, तो दैट इज आइकॉनिक स्टेज। या फिर इसको ऐसे भी पढ़ सकते हैं, In the, in this stage, children express their feeling by creating a visual image of them in their mind. Basically क्या होता है, इस अवस्था में बच्चे अपनी अनुभूति को अपने मस्तिष्क में उनकी एक दृश्य प्रतिमा बनाकर व्यक्त करते हैं, उनको एक इमेज बन जाती है बेसिकली, और इमेज से सीखने की वो कोशिश करते हैं। जैसे एक नोट है, इसको आप देखो क्या कह रहा है, ability to store a mental picture, यानी कि in in the mind's eye, एक तरह से ये दिमाग में आंख है, उसमें पिक्चर एक तरह से फीड कर लेते हैं। When learning a new topic it can be helpful to use picture and diagram to support verbal explanations. Basically एक मानसिक चित्र को मन की आंखों में संग्रहित करने की क्षमता, कोई नया विषय सीखते समय मौखिक स्पष्टीकरण का समर्थन करने के लिए चित्रों और आरेखों का उपयोग करना सहायक हो सकता है। जैसे इमेज वगैरह देख के सीखना, दैट इज आइकॉनिक स्टेज, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आगे बात करें दैट इज सिंबॉलिक स्टेज, और सिंबॉलिक स्टेज में आपको पता ही है लैंग्वेज की बात हो जाएगी, भाषा की बात हो जाएगी। तो सबसे पहले तो क्या होता है एक्शन, उसके बाद इमेज, और अब है भाषा। In this stage children express their feeling through languages, है ना, यानी कि लैंग्वेज की तरह इसमें बच्चा, इस अवस्था में बच्चा अपनी अनुभूतियों को भाषा के माध्यम से अभिव्यक्त करते हैं, है ना। And they start establishing relationship between symbol and their original options basically, और प्रतीकों या उनके मूल विकल्पों के बीच संबंध स्थापित करने लगते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज का यूज करते हैं। तो अगर इसको इमेज में आप देखो तो आपको दिख रहा होगा symbolic learn through abstract symbol, यानी कि रीड फॉर रिसर्च, यानी कि यहाँ पर पढ़ रहे हैं, यहाँ भाषा का यूज कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने बात की स्टार्टिंग वाली फेज के अंदर जहाँ पे एक्शन होता है, बच्चा एक्ट करता है, ठीक है। उसके बाद इमेजेस की बात की जिसको आइकॉनिक स्टेज बोला गया, और सबसे लास्ट सिंबॉलिक स्टेज जिसमें लैंग्वेज की बात हुई है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स। और इसी थ्योरी में कुछ बातें और याद रखनी है, दैट इज डिस्कवरी लर्निंग। इसके, इस थ्योरी में क्या बात और की है डिस्कवरी लर्निंग में, डिस्कवरी लर्निंग की बात की है, तो वो क्या बोलता है देखो, not only did Bruner's theorise about cognitive development, he also wrote extensively about the process of learning. Basically Bruner ने न केवल संज्ञानात्मक विकास के बारे में सिद्धांत दिया, और बल्कि उन्होंने अपने, उन्होंने सीखने की प्रक्रिया के बारे में भी विस्तार से लिखा कि कैसे सीखता है उसके बारे में भी उन्होंने बड़े अच्छे से लिखा। ये, ये क्या बोलते हैं, he believed that children should be active participant in the learning process rather than passive recipient of knowledge. उन्होंने लिखा, उनका विश्वास था क्या है कि बच्चों को ज्ञान की निष्क्रिय प्राप्तकर्ता की बजाय सीखने की प्रक्रिया में सक्रिय भागीदार बनना चाहिए। उन्होंने ये बात लिखी, he promotes the idea of discovery learning in which children learn through engagement, experimentation and exploration. Basically उन्होंने खोज सीखने के विचार को बढ़ावा दिया कि बच्चे जुड़ाव, प्रयोग या अन्वेषण के माध्यम से सीखते हैं, डिस्कवरी के माध्यम से सीखते हैं, जहां वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे ना कि पैसिव। तो दिस इज डिस्कवरी लर्निंग, जो ये इन्होंने इस बारे के बारे में भी बात की ब्रूनर जी ने, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और अगर आगे एक शब्द है दैट इज स्पाइरल करिकुलम। ये क्या कहता है स्पाइरल करिकुलम? स्पाइरल तो आप जानते हो, स्पाइरल जैसे स्पाइरल बाइंडिंग भी होती है ना, ऐसे करके स्पाइरल बाइंडिंग, ऐसे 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 स्पाइरल बाइंडिंग की बात ऐसे ऐसे समझ सकते हो। यानी कि जो पीछे वाला ज्ञान होता है वो आगे आपको कॉम्प्लेक्स चीज़ों को समझने में काम आता है, बेसिकली जुड़ा हुआ होता है। तो ये है एक स्पाइरल करिकुलम। जैसे आप देखते हो कि आ, कई बार आप पढ़ाई शुरू करते हो तो लिखाता है ना, ये आपने पिछली यूनिट में पढ़ी, पिछली क्लास में ये चैप्टर पढ़ा, फिर आगे उसी को अब पढ़ते हैं हम। तो ये स्पाइरल करिकुलम होता है जो जुड़ा हुआ होता है और आगे कॉम्प्लेक्स होता हुआ जाता है। तो ये क्या है, spiral curriculum course of study in which student will see the same topic throughout their school career, which each in, uh, encounter increasing in complexity and reinforcing previous learning. Basically सर्पिल जो पाठ्यक्रम है उसमें क्या है, अध्ययन का पाठ्यक्रम जिसमें छात्र पूरे स्कूल करियर में अपना समान विषयों को देखेंगे, प्रत्येक अनुभव के साथ जटिलता बढ़ती जाएगी और पिछली कक्षा को मजबूत किया जाएगा। बेसिकली आपने देखा होगा कि ये तो आप जनरली फील ही करते हो कि ये कंसेप्ट, हम आगे क्लास में जाते हैं तो होता क्या है, चीजें कॉम्प्लेक्स होती जाती है, बेसिक चीजें तो वो रह जाती है ना। इसीलिए हमें कई बार तरह तरह की चीज़ों की बाहर पढ़ने की जरूरत पड़ती है, कोचिंगों की जरूरत पड़ती है। इसके पीछे का कारण मुझे ये भी लगता है कि हमारा बेसिक ज़्यादा मजबूत नहीं होता तो हम चीज़ों को सही से जोड़ नहीं पाते, ठीक है ना। और ये नोट भी आपको संभाल के रखना है।
जो ब्रूनर जी ने कोट किया है, क्या कहा है? Any subject can be taught effectively in some intellectually honest form to any child at any stage of the development. इन्होंने कहा कि किसी भी विषय को विकास के किसी भी चरण में किसी भी बच्चे को बौद्धिक रूप से, ईमानदार रूप से, प्रभावी ढंग से सिखाया जा सकता है, अगर ढंग से सिखाया जाए तो। जैसे कॉग्निटिव डेवलपमेंट अगर पियाजे जी की बात करें तो उन्होंने एक तो पूरा एक बताया था एज के अकॉर्डिंग, इन्होंने ऐसा नहीं कहा। उन्होंने कहा कि अगर पूरा ऑनेस्टली अगर काम किया जाए तो किसी भी एज में सिखाया जा सकता है, ये बात इन्होंने कही है, ठीक है। और जैसे स्पाइरल करिकुलम के बारे में बात करें तो इस तरह से आप समझ सकते हो, जैसे शुरुआत में हमारे पास कोई न्यू कंटेंट आया, शुरुआत में हमने जब शुरुआत की, फिर उसी चीज़ को हम रिवाइज कर रहे हैं और धीरे धीरे उसी चीज़ों को और आगे तक पढ़ते जा रहे हैं, तो मास्टरी हासिल करने की कोशिश करते हैं, तो डिफिकल्टी बढ़ती हुई जाती है, ऐसी चीज़ों रिलेट होती हुई डिफिकल्टी बढ़ती हुई जाती है। दिस इज स्पाइरल करिकुलम, ये भी आपको टर्म याद रखनी है फ्रेंड्स, ठीक है। और एक स्कैफोल्डिंग थ्योरी है, इसके बारे में हमने पहले भी बात की, वो मचान सिद्धांत के बारे में बात करते हैं। तो उसमें क्या होता है, जैसे बच्चा अपनी नेक्स्ट स्टेज में खुद से नहीं सीख पाता, किसी की सहारे की जरूरत होती है, दैट इज स्कैफोल्डिंग थ्योरी, यानी कि adult provide ongoing support as children attempt to solve a problem or master a task they are not quite able to manage on their own. Basically क्या है, जब बच्चे किसी समस्या को हल करने का प्रयास करते हैं या किसी कार्य में महारत हासिल करने का प्रयास करते हैं तो वयस्क निरंतर सहायता प्रदान करते हैं जिसे वे स्वयं प्रतिबंधित करने में सक्षम नहीं होते हैं, या सॉरी जिसे स्वयं वे प्रबंधित करने में सक्षम नहीं होते हैं, सही अपने आप से मैनेज नहीं कर पाते। जैसे छोटे बच्चे हैं, शुरुआत में साइकिल सीखते हैं, है ना, तो हम उसको पीछे से पकड़ के बोलते हैं ना, चल चला चला चला, और फिर हम हेल्प करते हैं, तो दैट इज स्कैफोल्डिंग, हम उसका कुछ हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। और ये परमानेंट नहीं होती है, टेम्परेरी होती है, जैसे ही वो सीख गया हम छोड़ देते हैं। तो बेसिकली ये provide ongoing support to children, है ना, अटेम्प्ट टू सॉल्व प्रॉब्लम और master a task they they are not quite able to manage और वो uh, अपने आप से नहीं मैनेज कर पा रहे थे, इसलिए उनको जरूरत थी। तो दैट इज स्कैफोल्डिंग थ्योरी, है ना, ये एक मचान सिद्धांत है, यानी कि सीढ़ी की तरह उसको जरूरत है किसी चीज को सीखने की। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आई थिंक ये सारी बातें आपको ध्यान आई रही होंगी और अच्छे से आप समझ पा रहे होंगे। तो किसी भी तरह की आप टेंशन ना लें और अपने चित्त को शांत रखें, आप खुश रहें और आराम से चीज़ों को समझने की कोशिश करें, तभी बेहतर होगा। और कीवर्ड्स को हमेशा नोट करें, रिवाइज करें, बिना रिवीजन के सिलेक्शन बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है। तो ऑल द वेरी बेस्ट, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thanks a lot friends.